डियर स्टूडेंट, टेडी सरके नो प्रॉब्लम यूटूब चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है यदि आप इस चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो सब्सक्राइब करें जिससे आपको अंग्रेजी को पढ़ने, सीखने या उसका हिंदी अनुबात करने में कोई शमस्या आए तो उसका समाधान आपको मिलता रहे शात्रो आज हम कक्षा 9 की अंग्रेजी के लेसन वन के संपूर मीनिंग्स इस वीडियो के माध्यम से पढ़ने वाले हैं मैं एक बात और बताना चाहता हूँ कि मीनिंग ही एक ऐसा तरीका है जो अंग्रेजी को मजबूत बनाता है, आपके सब्ध भंडार को बढ़ाता है, सही सही अंग्रेजी पढ़ना सखाता है और उसका हिंदी अनुबात भी आ जाता है, तो चलिए फिरारंब करते हैं ही रही हमारी कक्षा नाइन्थ की इंगलेस की पुस्तक और जिसका नाम है बी हाइब, क्या नाम है जिसका जिसका नाम है बी हाइब, इसी पुस्तक के हम इस लेसन की समपूर मीनिंग्स पढ़ने वाले हैं, इस लेसन का नाम है दाफन दी हैड, जिसका मीन्स होता है या जिसका मतलब होता है मजा जो उनकी पास था शात्रो, मजा जो उनके पास था, तो वह मजा तो उनके पास था, लेकिन यदि आप वह मजा अपने पास रखना चाहते हैं, तो चैनल को अभी सब्सक्राइब करें ताकि आपको भी वह मजा मिलता रहे तो चलिए शुरू करते हैं लेशन वन दा फन दे हैड जिसका मतलब होता है मजा जो उनके पास था, इस लेशन की फ़हली मीनिंग एक्स आई एस टी, एक्जिस्ट, एक्जिस्ट मीन्स अस्त्यत होना या मजूद डी आई ए, जी आर ए, एम, डाइग्रेम, डाइग्रेम मीन्स रेखा चित्र या आरेख भी आई आर, टी यू ए ऐल, वर्चूल, वर्चूल मीन्स कम्प्यूटर द्वारह आभासी आई में ए, जी आई एन ए, इमेजिन, इमेजिन मिन्स कल्पना करना सी आर आई, एन के एल वाई, क्रिंक ली, क्रिंक ली मीन्स सिलबटें भरा या जुरीदार AW, F-U-L-L-Y, O-P-L-E, O-P-L-E, O-P-L-E means बहुत या भैसे F-U-N-N, By, Funny, Funny means मजेदार G-E-E, G-G means आगे वढ़ना या आश्यर्य व्यक्त करना A-C-O-R-N-F-U-L, Is-Cornful, Is-Cornful means तरसकारपून या नफरत का M-E-C-H-A-N-I-C-A-L, Mechanical, Mechanical means यांत्रिक या मसीनी S-H-A-K-E, Sack, By, O-U-R, Your, H-E-A-D, Head, Sack, Your, Head Means नकारातमक उत्तर के लिए सिरहलाना D-I-A-L, Dial, Dial means अंकपट A-P-A-R-T, Afford, Afford means दूर या अलग या टोकडों में S-L-O-T, Slot, Slot means खाचा या निरधारत स्थान P-U-N-C-H, Funch, Funch means मुक्का या छेदक C-O-D-E, Code, Code means कूट भासा या संकेत या संचिफ्त नाम T-A-T-E-D, Pated, Pated means फींट, थफफफाई या हाथ फिरना G-E-A-R-E-D, Gared, Gared means एक बिसेश मानक या इस्तर के लिए समायोजित O-V-E-R-A-L-L, Overall, Overall means कुल मिलाकर या संपुर्ण S-A-T-I-S, F-A-C-T-O-R-Y, Satisfactory, Satisfactory means संतोष जनक A-L-T-O-G-E-T-H-E-R, All Together, All Together means पूर्णतया या कुल मिलाकर L-O-F-T-I-L-Y, Loftly, Loftly means उच्चता से या हंकार पूर्वक A-D-D-E-D, Added, Added means साथ ही या संकलित A-C-R-E-A-M-E-D, Screamed, Screamed means चलाया या जोर से चीखना A-D-J-U-S-T-E-D, Adjusted, Adjusted means समायोजित N-O-N-C-H-E-L-A-N-T-L-Y, Non-Salently, Non-Salently means उदासीनता पूर्वक T-U-C-K-E-D, Tucked, Tucked means सिकुडा हुगा L-I-T-L-E-T, Lit means जयोतिरमय, A-R-I-T-H-M-E-T-I-C, Arthematic Arthematic means अंकगनित F-R-A-C-T-I-O-N, Fraction means विन, A-C-H-O-L-Y-A-R-D, School Yard School Yard means विद्यालाय का प्रांगन इस प्रकार छात्रो हम इस पस्तक विहाईब के लेसन बन के शंपूर मीनिंग्स को पढ़ लेते हैं इनको एक कापी में नोट कर लेते हैं नोट करने के बाद आप उनको सीख लेते हैं और सीखने के बाद आप इस लेसन को पढ़ेंगे उसमें किसी प्रकार की तुर्टी नहीं होगी और उसका सही सही हिंदी अनुबाद भी कर सकेंगे तब आपकी समय में आएगा कि बू मजा उनके पास था अब वह मजा हमारे पास भी है छात्रो वीडियो अगर पशंद आया हो तो लाइक करें और अपने दोस्तों को ज़्यादा से ज़्यादा सेयर करें ताकि बेभी अंग्रेजी पढ़ना सीख सकें और उसका सही सही हिंदी अनुबाद कर सकें तो चलिए मिलते हैं नेक्ट वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार